स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर electronic mechanic theory second year CBT examination questions की सीरीज में आज हम लोग करेंगे Part-2। इसके पहले पार्ट 1 कंप्लीट हो चुका है, अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में पहले नंबर पे आपको इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहां से आप पार्ट 1 जरूर देखिएगा। साथ में आपको एम्प्लॉयबिलिटी स्किल, वर्कशॉप कैलकुलेशन व ड्राइंग की भी प्लेलिस्ट मिलेगी, उससे आप अपने उन सब्जेक्ट्स की भी स्टडी कर सकते हैं। वो कंप्लीट वहाँ पे स्टडी हमने आपकी करवा दी है, जितना आपका पूरा सिलेबस है निमी भारत स्किल्स का वो पूरा। चैनल पर आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा एंड साथ में हमारे साथ आप टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हैं। tech study ITI नाम से टेलीग्राम चैनल है, उसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आइए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के क्वेश्चंस को। एंड यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 26 से हम लोग करेंगे, एक एक क्वेश्चन को थोड़ा सा समझेंगे भी, थोड़ा एक्सप्लेनेशन रहेगा जिससे आप आसानी से क्वेश्चंस के साथ कनेक्ट कर पाएँ। एंड लास्ट में एक क्वेश्चन हमने आपके लिए रखा है जो कि एज अ बोनस क्वेश्चन है, आपके प्रीवियस पार्ट से लिया गया वो क्वेश्चन है, आपके टेस्ट के लिए रखा गया है, तो उसका आंसर आप लोग जरूर कीजिएगा। जिसका भी आंसर सही होगा उस पर हम लाइक और रिप्लाई भी जरूर करेंगे। साथ में कोई भी आपका सुझाव हो, सजेशन वो भी आप दे सकते हैं कमेंट सेक्शन में, उसका भी बिल्कुल पूरा ख्याल रखा जाएगा आगे के पार्ट से। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 26 है, how does the desoldering braid removes the molten solder from the joint on the PCB. PCB आप सबको पता है ना, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। जो डिसोल्डरिंग ब्रेड है पीसीबी पर जोड़ से पिघला हुआ जो फ्लक्स है उसे कैसे निकाला जाता है, कैसे, ठीक है, रिमूव किया जाता है। बाई कैपिलरी एक्शन यानी केशिका की क्रिया द्वारा। कैपिलरी एक्शन आप सब लोग जानते हैं ना, पतली जो केशिका नली होती है इसमें द्रव क्या होता है, ऊपर चढ़ता है नीचे उतर जाता है, केशिका तो जिसे कहते हैं। अगला है बाई हीटिंग द जॉइंट, जोड़ को गर्म करके। नेक्स्ट है by hardening the solder, solder को सख्त करके, या by increasing the temperature, temperature में वृद्धि करके। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बाई कैपिलरी एक्शन। कुछ इस तरह का फिगर यहाँ पे आप देख के समझ पाएंगे, ठीक है। ये आपका पीसीबी हो गया, ये यहाँ पे क्या है, सीमेंटेड लेड है, ठीक। ये टर्मिनल एरिया पैड है, ये आपका ब्रेड जिसकी यहाँ बात हो रही है, एंड ये आपका सोल्डरिंग आयरन टिप है, ठीक है। तो केशिकात्व की क्रिया कैपिलरी एक्शन द्वारा उसे हम रिमूव करते हैं। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर 27 है, which method is effective to control ESD during manufacturing the devices. ध्यान दीजिए यहाँ पे, यहाँ बात हो रही है, एक चीज़ यहाँ आपको और बता दें, बाई कैपिलरी एक्शन भी होता है। अगर यहाँ एक होता बाई वैक्यूम प्रेशर तो उसे भी हम लोग सही कर सकते थे, तो ठीक है। दूसरा भी एक तरीका होता है बाई वैक्यूम प्रेशर, इससे भी निकाला जाता है बाई कैपिलरी एक्शन भी, बट आपको बाकी ऑप्शन में कुछ ऐसा नहीं मिल रहा है, इसलिए बाई कैपिलरी एक्शन यहाँ पे सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन देखिए, which method is effective to control ESD during manufacturing the devices. उपकरणों के निर्माण के दौरान ईएसडी को नियंत्रित करने के लिए कौन सी विधि प्रभावी है। देखिए पीछे हमने आपको बताया भी था जो ईएसडी स्ट्रैप होता है ना, रिस्ट स्ट्रैप, उसे पहनते हैं। बेसिकली ईएसडी का मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्चार्ज। इसका एक एग्जांपल हम आपको बताएं, जैसे आप लोग काम करते हैं कभी कंघी से या कपड़े पहनते हैं, कभी आपने देखा होगा ना कपड़ा थोड़ा इलेक्ट्रिकली जब आ, चार्ज हो जाता है तो आपके जो आ, ये होते हैं यहाँ पे रोएँ होते हैं वो उसमें ऐसे चिपकते टाइप के हैं, या दो कपड़े होते हैं आपस में रब करिए उसमें से ऐसे आपको जस्ट एक स्पार्क टाइप का दिखता है, उसे इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्चार्ज वही होता है आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक। तो यहाँ वही कह रहा है जो इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्चार्ज होता है ना वो क्या करता है, जो छोटे छोटे इक्विपमेंट्स होते हैं, छोटे छोटे उपकरण होते हैं, उन पे अगर वो चार्ज आ जाता है तो उनमें वो फेल्योर का रीजन बन सकता है, ठीक है। तो उसे रोकने के लिए क्या करते हैं यहाँ पे, ठीक, इफेक्टिव टू कंट्रोल, उसे रोकने के लिए क्या करते हैं यहाँ पे, use E S D wrist strap, ठीक है। सभी जो काम करने वाले होते हैं वहाँ पे उनकी कलाई में क्या होता है, इस तरह का एक E S D wrist strap बंधा होता है जिसे बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्चार्ज रिस्ट स्ट्रैप, ठीक है। इस तरह का बना होता है जिससे छोटे छोटे जो इक्विपमेंट्स बन रहे हैं वहाँ पे उसमें वो चार्ज ट्रांसमिट ना हो। तो राइट आंसर क्या हो गया आपका, option number C, use E S D wrist strap. अगला क्वेश्चन है, which technology use to place the components directly on the printed circuit board, PCB जिसको बोलते हैं। मुद्रित सर्किट बोर्ड या प्रिंटेड सर्किट बोर्ड पर घटकों को सीधे रखने के लिए किस टेक्निक या तकनीक का उपयोग किया जाता है? सोल्डर माउंट टेक्नोलॉजी का, सरफेस माउंट टेक्नोलॉजी का, सेफ्टी मेटाफर टेक्नोलॉजी का या सिलिकॉन मल्टीप्लेयर टेक्नोलॉजी का। राइट आंसर आपका सरफेस माउंट टेक्नोलॉजी। सरफेस पे डायरेक्टली हम क्या करते हैं, वो जो घटक होते हैं, जो आपके कंपोनेंट्स होते हैं, उन्हें क्या करते हैं, माउंट कर देते हैं। इस तरह आप देख सकते हैं सारे घटक कैसे इसी सरफेस पे ही क्या हैं, माउंटेड हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या हो गया, बी सही हो गया। शॉर्टकट में इसे एसएमटी भी कहते हैं, इसका फुल फॉर्म भी कई बार पूछा जाता है आप सभी के एग्जामिनेशन में। वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, बिना आपके लाइक के ना वीडियो डाउन हो जाता है यूट्यूब पे, एंड फिर ये सर्च करने पे भी लोगों को नहीं मिलेगा, तो फिर बनाने की जो मेहनत है ना वो वेस्ट चली जाएगी। तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा आप लोग। बाकी पार्ट आपको कंटिन्यू मिलते रहेंगे। अगर आप फर्स्ट ईयर में हैं तो फर्स्ट ईयर की भी सीरीज जल्दी स्टार्ट हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, what the name of the device. इस डिवाइस का आपको नाम बताना है, क्या है? माइक्रो कंट्रोलर है, सिग्नल जनरेटर है, एसएमडी वर्क स्टेशन है या इंसुलेशन टेस्टर है। ध्यान दीजिए ये आपका है SMD work station, SMD work station इसे कहते हैं। एसएमडी मतलब होता है सरफेस माउंट डिवाइस, ठीक है, वर्क स्टेशन। तो इसका काम क्या होता है, इसका काम सोल्डरिंग एंड डीसोल्डरिंग में होता है। जो आईसी होता है आपका, इंटीग्रेटेड सर्किट जिसे कहते हैं, पीसीबी हो गया, चिप्स हो गई, ठीक है, या बाल ग्रिड एरे जो होता है, इन सब की सोल्डरिंग डिसोल्डरिंग में एसएमडी वर्क स्टेशंस का प्रयोग किया जाता है। कुछ इस तरह दिखता है, अगर टोटल आप इसको ऐसे देखेंगे ना, कुछ इस तरह ये दिखता है आपका ये कंप्लीट। एंड अगर यहाँ बात करें बाकी ऑप्शंस की, जैसे सिग्नल जनरेटर है, सिग्नल जनरेटर का काम होता है ना, ये इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल क्या करता है, किसी डिवाइस में जो डिवाइस अंडर टेस्टिंग होना उसमें सेंड करता है, ठीक है। जब हम वहाँ पे उसकी टेस्टिंग कर रहे हों डिवाइस की, तो उस केस में यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल सेंड करने का काम आता है। माइक्रो कंट्रोलर, माइक्रो कंट्रोलर की अगर यहाँ बात करें तो एक तरह का कॉम्पैक्ट आईसी होता है आपका। क्या होता है? कॉम्पैक्ट आईसी होता है जिसके अंदर processor, memory, input output signal जो चिप है ये यहाँ पे एक सिंगल चिप में आपको सब कुछ मिल जाता है, प्रोसेसर, मेमोरी, सब कुछ, ठीक। And insulation tester, insulation tester आपका एक तरह का जो करंट लीकेज होता है ना वो सब चेक करने के लिए चेक किया जाता है। इंसुलेटर कहीं डैमेज हुआ है इंसुलेशन में या करंट लीकेज है, उन सबको चेक करते हैं इंसुलेशन टेस्टर से। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, what the name of SMD tool. अब एसएमडी टूल जो वहाँ पे बा, बात हो रही थी ना, surface mount device then work station, तो उसमें बहुत सारे टूल्स आते हैं। एसएमडी टूल में इसका क्या नाम है? तो एसएमडी टूल में इसे हम लोग बोलते हैं हीटेड ट्वीजर, या इसे ट्वीजर भी बोलते हैं, ठीक है। हीटेड ट्वीजर या ट्वीजर यानी कि चिमटी, ठीक। ये होते हैं सारे एसएमडी टूल। इसमें देख लीजिए क्या क्या आता है आपका। सोल्डरिंग आयरन जो पीछे देखा गया, SMD rework station, openers, DC power supply, multimeter, tweezer, ठीक है, ESD mat, magnifier, solder wire, IPA, ये सारी चीज़ें यहाँ पे एसएमडी टूल्स में आती हैं। तो फिलहाल आपका ये क्या था, ट्वीजर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 31 है यहाँ पे, which type of leads constructed in SOIC package. SOIC package में किस प्रकार के लीड का निर्माण किया गया है? अब सबसे पहले समझ लेते हैं SOIC क्या है। तो SOIC का फुल फॉर्म होता है आपका स्मॉल आउटलाइन आईसी, यानी इंटीग्रेटेड सर्किट। वही जो आईसी आपने पढ़ा है ना, इंटीग्रेटेड सर्किट, वही आपका होता है SOIC, ठीक है, स्मॉल आउटलाइन इंटीग्रेटेड सर्किट, ठीक। अब यहाँ पूछ रहा है कि इसमें किस प्रकार के लीड का निर्माण किया जाता है, कैसी लीड इसमें कंस्ट्रक्ट की जाती है, तो वो आपकी होती है गुल विंग लीड्स। क्या होती है? Option number B, gull wing leads, ठीक है। अच्छा, इस एस ओ आई सी के बारे में थोड़ा सा अगर जाने यहाँ पे, तो ये एक तरह का ये सरफेस माउंट आईसी है। क्या है? सरफेस माउंट आईसी है आपका, ये सरफेस माउंट आईसी बोलते हैं इसको। एंड इसका सबसे बड़ा बेनिफिट क्या होता है ना, जो आपका डीआईपी होता है, एक आपने पढ़ा होगा ना डीआईपी, जिसे बोलते हैं डुअल इनलाइन पैकेज, ठीक है, उससे ये 30 से 50% तक कम एरिया घेरता है, मतलब ये काफ़ी कॉम्पैक्ट होता है, लेस एरिया ऑक्यूपाई करता है डीआईपी की तुलना में। तो SOIC का यूज इसलिए और ज़्यादा किया भी जाता है यहाँ पे। अब आगे बढ़ते हैं, गुल विंग लीड, हाँ इसको एक बार आप फिगर में समझ लीजिए, इस तरह से कुछ आपको दिखेगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है which S M D I C needs lead forming equipment to cut and bent into gull wing type. फिर से देखिए उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है कि कौन सी S M D I C है जिसको गुल विंग प्रकार में कटौती और झुकाने के लिए सीसा बनाने वाले, अब ये सीसा वगैरह हिंदी आप थोड़ा पढ़ेंगे ना तो कंफ्यूज हो जाएंगे।
यहाँ लीड फॉर्मिंग की बात हो रही, बनाने वाले उपकरण की आवश्यकता होती है किसको, लीड फॉर्म करने में, लीड बनाने में, ठीक है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है flat package, option number B flat package आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अच्छा, आप यहाँ पे अगर टी एस ओ पी की बात करें, पिन ग्रेडर है जिसे पी जी ए कहते हैं, L C C leaded chip carrier, इनके बारे में प्रीवियस पार्ट में हमने बात भी की थी। तो एक बार आप लोगों से एक क्वेश्चन यहाँ पे हम कर रहे हैं, टी एस ओ पी का आप लोग फुल फॉर्म एक बार लिखिएगा कमेंट में, देखते हैं कितने लोग सही कमेंट करते हैं टी एस ओ पी का फुल फॉर्म। यहाँ पे हम नहीं बता रहे हैं, हो सकता है वीडियो के लास्ट में आपको बता देंगे, बट अभी आप लोग कमेंट कर दीजिए वीडियो लास्ट तक देखने से पहले। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33 है, which is alternative to ceramic S M D I C package. देखिए जो ceramic S M D I C package है उसका यहाँ पे अल्टरनेट यानी विकल्प पूछ रहा है, सिरेमिक की जहाँ और क्या पैकेज यूज कर सकते हैं हम। तो सिरेमिक का अल्टरनेट होता है आपका प्लास्टिक, एंड जो इससे सस्ता भी पड़ता है, तो प्लास्टिक पैकेज आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, option number B plastic package, ठीक है। कुछ इस तरह के आईसीज आपको दिखते हैं, देखिए surface mount and through hole, दो तरह के आईसी पैकेज होते हैं ना इसमें, ठीक। एक सरफेस माउंट होता है जो सरफेस पे माउंट हो जाता है, एक होता है थ्रू होल जो होल के आर पार जाके इस तरह से माउंट होता है, ठीक। इनके बारे में थोड़ा आप स्टडी कर लीजिएगा, यहाँ पे जस्ट हमने आपको बता दिया कि दो तरह के आईसी पैकेज जो है टोटल होते हैं। अगला क्वेश्चन है 34 number, what the purpose of bumpered corners of the bumpered quad flat pack, B Q F P बोलते हैं इसको, बम्पर्ड क्वाड फ्लैट पैक के बम्पर कोनों का जो उद्देश्य है वो क्या होता है? तो बम्पर कोनों का उद्देश्य होता है जो आईसी लीड्स है ना उन्हें प्रोटेक्ट करना। क्या करना? Protect the IC lead, IC lead की क्या करना? सुरक्षा करना। अच्छा, सुरक्षा कैसे करता है? जो लीड्स होती है ना इनको क्या करता है कि ये जो यहाँ पे आपके दिख रहे हैं ना चारों कॉर्नर पे, ये क्या करता है किसी मैकेनिकल डैमेज से ना इनको बचाता है। जब ये यूनिट जो है, ठीक, सोल्डरिंग की जा रही हो, बिफोर सोल्डरिंग, उन सब के टाइम पे क्या होता है इसको ना ये बचाता है उन सबसे, ठीक है, मैकेनिकल डैमेज से, घिसने से, किसी चीज़ से सेफ रखता है। तो इसी को यहाँ पे राइट आंसर बोलेंगे, प्रोटेक्ट द आईसी लीड्स, ठीक। अब यहाँ बात कर रहे हैं अगर यहाँ पे बी क्यू एफ पी की, ठीक, बम्पर्ड क्वाड फ्लैट पैक की, तो और भी होते हैं आपके। एक होता है आपका सी क्यू एफ पी, इसको बोलते हैं सिरेमिक, ठीक है, सिरेमिक क्वाड फ्लैट पैक। एक आपका होता है पी क्यू एफ पी, हो सकता है आगे आए भी, ठीक है, इसको बोलते हैं plastic quad flat pack. And एक आपका होता है एल क्यू एफ पी, ठीक है, क्या होता है एल क्यू एफ पी, इसे हम लोग बोलते हैं लो प्रोफाइल, ठीक है, क्वाड फ्लैट पैक, ठीक, लो प्रोफाइल इसका सिरेमिक, इसका प्लास्टिक, एंड यहाँ पे बम्पर्ड क्वाड फ्लैट पैक, ठीक है। क्यू एफ सी याद रखिए, बाकी जो पहले के टर्म है उनका नाम आप याद कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है 35 number, what the full form of the abbreviation S O I C. पीछे हम लोग बात कर चुके हैं, क्या है? स्मॉल आउटलाइन इंटीग्रेटेड सर्किट। देखिए कहाँ पे दिख रहा है आपको, स्मॉल आउटलाइन इंटीग्रेटेड सर्किट, ठीक है, स्मॉल आउटलाइन इंटीग्रेटेड सर्किट एक कॉम्पैक्ट होता है, बहुत लेस एरिया ऑक्यूपाई करता है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है what the name of the IC package. अभी पीछे ही बात हुई थी, यहाँ पे देख रहे हैं ना ये बम्पर निकले हुए हैं, तो क्या है ये? B Q F P, option number C B Q F P. And इसकी हम लोग बात कर ही रहे थे ना C Q F P, P Q F P और एल क्यू एफ पी की, अभी क्या हो देख लीजिए आप, यहाँ फुल फॉर्म भी याद कर लीजिए अच्छे से आप लोग। नेक्स्ट है question, what the full form of the abbreviation S M T. इसकी भी बात हो चुकी है पीछे। एस एम टी मतलब क्या है? सरफेस माउंट टेक्नोलॉजी। क्या है? Surface mount technology. जैसे आपका प्रिंटेड सर्किट बोर्ड होता है, इसकी सरफेस पे जो बाकी घटक, बाकी कंपोनेंट माउंट होते हैं, उसी की यहाँ बात की जा रही है। राइट आंसर हो गया आपका ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है question, what the use of bench top ionizer. Bench जो टॉप आयोनाइजर है उसका उपयोग क्या है? देखिए अभी पीछे हम लोगों ने बात की थी ना एक रिस्ट स्ट्रैप की, E S D wrist strap की। तो जो इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्चार्ज है उसी को क्या करना, वर्क इन्वायरमेंट में कंट्रोल करने के लिए हम लोग एक बेंच टॉप आयोनाइजर का इस्तेमाल करते हैं। जो आपके वर्क बेंच होता है ना उस पर रखा रहेगा एंड ये ई एस डी को, जो इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्चार्ज है ना, उसको वहाँ पे क्या करेगा, कंट्रोल करेगा, जिससे जो छोटे छोटे इक्विपमेंट्स हैं उन पे वो इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज ना आए। नहीं तो इन फ्यूचर क्या होता है कि वो जो है आपके फेल कर जाएंगे एंड इसी डिफेक्ट को, जो डिफेक्ट आता है ना इलेक्ट्रोस्टैटिक की वजह से, उसे हम लोग बोलते हैं लैटेंट डिफेक्ट, जिसे आप नॉर्मल इंस्पेक्शन में पता भी नहीं कर पाएंगे, लेकिन आपका 60 टू 90% जो इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट का फेल्योर होता है वो इसी लैटेंट डिफेक्ट की वजह से होता है। एक थोड़े टाइम चलने के बाद हो सकता है वो ख़राब हो जाएंगे एंड आपको पता भी नहीं चलेगा वो ख़राब क्यों हो रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, what is called tinning in soldering. Tinning, ठीक है, सोल्डरिंग में टिनिंग वर्ड क्या है? तो टिनिंग का मतलब क्या होता है? Clean the tip of the iron, यानी लोहे की नोक को साफ करना, जो आयरन मतलब यहाँ सोल्डरिंग आयरन से है। Change the tip of the iron, melt a little solder on the tip of the iron. लोहे की जो नोक है ना, सोल्डर की जो नोक है सोल्डरिंग आयरन की, उस पर थोड़ा सा जो सोल्डर है ना और फ्लक्स, उसको आप उस पर क्या करें, लगाएं, या remove the tip of the iron, remove कर दें। तो राइट आंसर यही है कि थोड़ा सोल्डर जो है ना, थोड़ा सा जो सोल्डर है उसे क्या करें, सोल्डरिंग आयरन के टिप पे पिघला लें, इसी को हम लोग बोलते हैं टिनिंग, कुछ इस तरह से, ठीक है। ये टिनिंग यहाँ पे की जा रही है। अगला क्वेश्चन है 40 number, what is the name of the defect cause due to ESD event. ESD घटना यानी इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्चार्ज की जो घटना है उसके कारण उत्पन्न दोष का नाम क्या है? Mechanical defect, dripping defect, latent defect या टॉम्बस्टोन डिफेक्ट। तो यहाँ पे राइट आंसर आपका लैटेंट डिफेक्ट, यही वो डिफेक्ट है, ठीक है। इसमें क्या होगा, अगर ये डिफेक्ट किसी इक्विपमेंट में किसी पार्ट में आ भी जाता है तो वो परफॉर्म करेगा, बहुत नॉर्मल परफॉर्म करेगा, आपको बिल्कुल नहीं पता चलेगा। किसी भी नॉर्मल जो इंस्पेक्शन वगैरह में आप उसे डिटेक्ट भी नहीं कर पाएंगे कि इसमें जो लैटेंट डिफेक्ट है वो आ चुका है। हिंदी आप देख रहे हैं ना, अप्रकट दोष, ये ऐसा दोष है जो प्रकट नहीं होगा, ठीक है। लेकिन लॉन्ग टर्म में क्या होगा, उसमें इंटरमिटेंट फेल्योर आपको देखने को मिल सकता है, जिस वजह से वो काम करना बंद कर सकता है, परमानेंटली भी या पार्शियली भी, ठीक है। तो इसीलिए ईएसडी को कंट्रोल करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है।
अगला क्वेश्चन है 41 number, how to minimise the cause of ESD during the manufacturing of devices. उपकरणों के निर्माण के दौरान ईएसडी, वही इलेक्ट्रोस्टैटिक डिस्चार्ज के कारण को कैसे हम कम कर सकते हैं। यूज्ड फॉर हील ग्राउंडिंग यानी हील ग्राउंडिंग उपयोग करके, used ESD controlled footwear, use normal foot mat या water, uh, wear plastic dress material. तो राइट आंसर आपका यूज ईएसडी कंट्रोल्ड फुटवियर, ठीक है। ईएसडी कंट्रोल्ड फुटवियर का इस्तेमाल अगर हम करते हैं तो उस टाइम पे हम मिनिमाइज कर सकते हैं उसके इफेक्ट को। क्वेश्चन नंबर 42 है, what the percentage of defect cause to device due to ESD. ESD के कारण उपकरणों के, आ, जो होने वाले दोष हैं उसका प्रतिशत क्या है। देखिए हर जगह आपको अलग अलग दिखेगा, बट फिलहाल आपके निमी में जो सही आंसर मिला वो मिला है सिक्सटी टू नाइन्टी परसेंट। कहीं कहीं आपको ये थर्टी टू सिक्सटी भी देखने को मिल जाएगा, बट जनरली जो परसेंटेज ऑफ डिफेक्ट है जो ईएसडी में होता है आपका, टिपिकली एक्चुअल में क्या होता है ना, जो सिक्सटी टू नाइन्टी आपका यहाँ पे आंसर दिया जा रहा है, ये होता है सिक्सटी टू नाइन्टी परसेंट जो डिफेक्ट है ना वो ईएसडी की वजह से ही आते हैं यहाँ पे, ठीक है। ईएसडी की वजह से ही क्या होता है, आते हैं। अगला क्वेश्चन है 43 number, which material use to make conductive shoe covers to protect from static charge. स्थिर आवेश, वही ईएसडी, ठीक है, से बचने के लिए प्रवाहकीय जूता कवर बनाने के लिए, ठीक है, किस सामग्री का उपयोग करते हैं? फाइबर यानी रेशों का, कॉपर का, प्लास्टिक का या पॉलीप्रोपिलीन का। तो यहाँ राइट आंसर आपका हो जाता है पॉलीप्रोपिलीन का, option number D. Next question है 44 number, what the cause of voiding in SMT. SMT में वॉइडिंग का कारण क्या है? तो वॉइडिंग मतलब, वॉइड मतलब होता है कहीं खाली जगह, ठीक है। एसएमटी मतलब क्या है, सरफेस माउंट टेक्नोलॉजी। तो अगर वहाँ वाइड आपका रह जाता है तो वो क्या करेगा, जॉइंट के स्ट्रेंथ को डैमेज करेगा, कम करेगा। एसएमटी से मतलब क्या है, मान लीजिए आपका एक प्रिंटेड सर्किट बोर्ड है, ठीक है, पीसीबी है, उसमें कुछ सरफेस माउंट आपकी क्या लगे हैं, लगे हैं यहाँ पे कंपोनेंट्स, ठीक है। अब इसमें जो आपने सोल्डरिंग किया उसमें वॉइड रह गया, मतलब मान लीजिए इतनी बड़ी सोल्डरिंग थी, इसमें इतना खाली जगह रह गई, ठीक है, थोड़ा सा सोल्डरिंग सही नहीं हुई, तो क्या होगा, जॉइंट स्ट्रेंथ आपकी क्षतिग्रस्त होगी, कम रहेगी। अगला क्वेश्चन है 45 number, what the composition of solder paste used for reflow soldering process. Reflow soldering process के लिए सोल्डर पेस्ट की संरचना क्या होती है? तो रीफ्लो सोल्डरिंग प्रोसेस के लिए जो सोल्डर होता है आपका वो कैसा होता है, पाउडर्ड सोल्डर और फ्लक्स हम लोग वहाँ पे यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ये आपका एक रीफ्लो सोल्डरिंग का क्या है, पूरा प्रोसेस यहाँ पे दिखाया गया है ए साइड और बी साइड के लिए।
अगला क्वेश्चन है 46 number, which conformal coating material is used as two part thermosetting mixture. दो पार्ट थर्मोसेटिंग मिश्रण के रूप में कौन सी कन्फॉर्मल कोटिंग सामग्री का उपयोग करते हैं हम लोग? Epoxy resin, acrylic resin, silicone resin या पॉलीयूरिथेन रेजिन। ठीक है, इसी को हम लोग राल भी कहते हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है epoxy resin, option number A. Next है question 47 number, which material use to make the drill bits for drilling PCB holes. PCB मतलब वही प्रिंटेड सर्किट बोर्ड पे जो होल ड्रिल करना है आपको, तो उसकी ड्रिल बिट बनाने के लिए कौन सी सामग्री का उपयोग किया जाता है? चार ऑप्शंस आपको मिलेंगे, stainless steel, high speed steel, high carbon steel या सिलिकॉन कोटेड टंगस्टन कार्बाइड। तो राइट आंसर आपका option number D, silicon sorry solid coated. ठीक है, सॉलिड कोटेड टंगस्टन कार्बाइड आपका यहाँ पे राइट आंसर है, ठोस लेपित टंगस्टन कार्बाइड। क्वेश्चन नंबर है 48 यहाँ पे, what is the size of pad width for soldering resistors, capacitors and diodes on the PCB. अब यहाँ पैड विड्थ पूछ रहा है, ठीक है, साइज ऑफ पैड, जो पैड विड्थ है उसकी साइज क्या रहती है जब आप सोल्डर कर रहे हो रजिस्टर को, कैपेसिटर्स को, डायोड को, किस पे? पीसीबी पे। ठीक है, प्रतिरोधक, कैपेसिटर व डायोड को अगर पीसीबी पे आप क्या कर रहे हो, टांका लगा रहे हो, तो जो यहाँ पे पैड विड्थ है वो होती है आपकी सेवेंटी थाउ। अब ये थाउ क्या है आप सोच रहे होंगे, तो थाउ का मतलब होता है यहाँ पे कि थाउ मीन्स होता है एक बटे एक हज़ार, मतलब इंच का थाउजेंड ऑफ इंच जिसे बोलते हैं। ठीक है, एक इंच का एक हज़ारवां हिस्सा, इसी को हम लोग यहाँ पे थाउ बोलते हैं। ठीक है, तो याद रखिएगा इसको आप लोग, थाउ क्या होता है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे 49 number, which colour of solder mask is used on PCB. PCB पर सोल्डर मास्क का कौन सा रंग जो है इस्तेमाल किया जाता है? ब्राउन, ऑरेंज, ग्रीन या वायलेट। याद होगा आप सबने देखा भी होगा, ग्रीन यानी हरा। अच्छा, ग्रीन प्रयोग करने का ना एक पर्पज भी है, इस पे सारी चीज़ें ना क्लियरली विजिबल होती हैं, इस तरह से ग्रीन मास्क जो है वो प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है 50 number, what is the shape of pad use to solder dual inline DIL components on PCB. PCB पर अगर डुअल इनलाइन घटक हैं तो उनको जोड़ने के लिए किस पैड का आकार जो है वो क्या होगा? तो वो पैड का आकार आपका होगा ओवल शेप में, यानी अंडाकार शेप में, कुछ इस तरह से। ठीक है, ओवल भी होता है, स्क्वायर भी होता है, राउंड भी होता है, रेक्टेंगुलर भी होता है। तो यहाँ पे ऐसे डुअल इनलाइन जो कंपोनेंट होते हैं उनके लिए ओवल शेप यहाँ पे जो है पैड का आकार रखा जाता है। अब बारी आ गई आपके बोनस क्वेश्चन की, इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में करना है। क्वेश्चन है, what the full form of the abbreviation PGA used in SMD IC package. एक SMD IC package में उपयोग किए जाने वाले PGA का पूरा नाम क्या है? Package grid array, pin grid array, perfect grid array या पॉपुलर ग्रिड एरे। जो भी राइट आंसर आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा, जिसका भी कमेंट सही होगा उस पर हम लाइक और रिप्लाई जरूर करेंगे। एंड एक चीज़ हमने आपको बताया था, पूछा भी था, टी एस ओ पी का फुल फॉर्म आपने कितने लोगों ने कमेंट किया I don't know, वो तो देखेंगे बाद में, बट टी एस ओ पी का फुल फॉर्म है यहाँ पे थिन स्मॉल आउटलाइन पैकेज। ठीक है, क्या है? थिन स्मॉल आउटलाइन पैकेज। ठीक, ये होता है इसका फुल फॉर्म। वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा, लाइक एंड शेयर आपने जरूर किया होगा, नहीं सब्सक्राइब किया अभी तक चैनल तो जरूर जुड़ जाइएगा। यहाँ पे आपको पढ़ाई के साथ साथ ITI की जॉब और अप्रेंटिसशिप की अपडेट, उनके फॉर्म भरने के वीडियोज़ के साथ साथ सभी तरह की अपडेट मिलती रहेंगी। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना।